नमस्ते दोस्तों स्वागत है आप सभी का वो विद्यार्थी जिनकी आवाज अच्छी है जो बचती हुई साउंड फ्रिक्वेंसी से अपनी आवाज को मैच करना जानते हैं उनका एक कॉमन सा सवाल होता है संगीत अभ्यास में रोज किस पार्थ का अभ्यास किया जाए इसका उत्तर भी सिंपल सा है यह जो बारा साउंड फ्रिक्वेंसी होती हैं संगीत में सारे गवमपधनी साशुद्ध रे गवधनी कोमल और मौतीवर इन सुरों को आपने पक्का करना है यह सुर आपके पक्के लगते हैं तो फिर आप इन्हें दाने में इस्तेमाल कर सकते हो इन बारा सुरों को पक्का कैसे किया जाए इस पर यह वीडियो सीरीज बनाई जा रही है शुद्ध स्वरों की रियाज का एक वीडियो अपलोड हो चुका है रे को मलेकर सारे इसे ही ग को मलेकर म तीवर लेकर ध को मलेकर और नी को मलेकर यह अभ्यास के वीडियो अपलोड किये जाएंगे यह अभ्यास हम तारस अब तक के रे और ग तक करेंगे आके हमारे यह तारस अब तक के यह हायर नोट्स स्ट्रॉंग हो जाएंगे यह स्ट्रॉंग होते हैं त तो आगे जाकर हम तारह सब्तक के मह और तारह सब्तक के पह तक कमफर्टेबली गा सकेंगे इन वीडियोस पर आपने गाने की कोशिश अगर कर ली तो आप चुद्धस्वर और विकृत्वर पांच विकृत्वर याने रेग धनी कोमल और महतीवर इनको आप ताबू में ला पाओगे सारे गमों पधनी सा रेग इन सुरों की रियाज चार प्रकार से करना जरूरी है पहला प्रकार है प्लेन दूसरा प्रकार है खटका तीसरा प्रकार है मुर्की और चौथा प्रकार है गमक इन चारों ढंगों में आपके प्रैक्टिस के लिए वीडियोस अपलोड किये जाएंगे यह प्रैक्टिस करते वग आप काली चार पटी में याने जी शार्प स्केल में अगर तानपुरा लगाते हो तो आपका अभ्यास अधिक बेहतर होगा आज प्रैक्टिस करते हैं तान नमबर आप गाई आप गाई आप गाई आप गाई आप गाई आप गाई आप गाईए क्रपकाई आप गाई आप ग के अध आप गाई आप गाई? अब बैये आप गई है आप गई है रफ्तार बढ़ेगी आप गई है आप गईे आप गईे आप गई है आप गाईए आप गाईए लख्तार बढ़ेगी बढ़े रेटा आप कईये अब़ेगी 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 अब बादे एंग अब बादे एंग अब बादे एंग अब आप आईएंग दफ्तार बढ़ेगी रे ले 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 आप आईएंग आप गईए आप गईए आप गईए अप गईए आप गईए अब गये अब गये रफ्तार और बढ़ेगी अब गये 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 इस वीडियो के बारे में या संगीत अभ्यास के बारे में आपको कोई मुश्किल हो तो आप मुझे कभी भी मेरे मोबाइल नमबर 88791-83901 पर फोन कर सकते हो मैं आपके डाउट्स क्लियर करने की जरूर कोशिश करूँगा